नमस्कार दोस्तों, आप सभी को चैत्र नवरात्र की, बासंतिक नवरात्र की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज का दिन हम सभी सनातन धर्मियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज के दिन से ही प्रकृति एक नया स्वरूप धारण करती है और आज से ही बासंतिक नवरात्र शुरू हुए हैं, जिसमें हम नौ दिन माँ भगवती की विभिन्न प्रकार से पूजा करते हैं, उनको प्रसन्न करने की प्रयास करते हैं और शक्ति का पूजन करते हैं। हमारे भारतवर्ष में कहीं भी देख लीजिए, हर तरह से कहीं भी उत्तर से लेते दक्षिण तक आप देखेंगे कि शक्ति का किसी न किसी रूप में पूजन होता है। कभी शिव की अर्धांगिनी के रूप में, तो कभी महाकाली के रूप में, कभी माँ दुर्गा के रूप में और कभी विष्णु की पत्नी लक्ष्मी के रूप में, कभी विद्या की देवी सरस्वती जी के रूप में, हर तरह से हर प्रकार से शक्ति का ही पूजन होता है। तो ये जो नौ दिन हैं, इसमें हम माँ भगवती को प्रसन्न करने के लिए विभिन्न प्रकार की विधियों से उनका पूजन करते हैं। तो हिंदुओं के लिए, सनातन धर्मियों के लिए आज का ये दिन बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि जो भी हम पूजा विधि अपनाएं वो बहुत ही सात्विक होनी चाहिए। माँ को प्रसन्न करने के लिए हमें अपनी सात्विक विधि से ही पूजन करना चाहिए, जिससे ऐसा कोई कार्य नहीं करना चाहिए जिससे कि किसी को भी कष्ट हो। जैसे कि हमारे धर्म में ऐसा कभी उल्लेख नहीं है, पूरा मतलब बलि प्रथा का जो उल्लेख किया गया है वो बहुत ही गलत है। हम कभी नहीं ये इस बात से का समर्थन करेंगे कि हम निर, एक निर्मूक पशु की बलि दें। क्या आप खुद ही सोचिए कि माँ करुणामयी है, दयामयी है, क्या वो एक पशु की बलि से प्रसन्न होगी? नहीं होगी। वो माँ तो दया का सागर है, तो वो किसी पशु को मार के हम कैसे माँ को प्रसन्न कर लेंगे? जो हमारे धर्म ग्रंथों में उल्लेख है उसका तात्पर्य है कि हम अपने अंदर के पशु की बलि दें, हमारे अंदर जो दुर्गुण हैं उनकी बलि दें, जो हम पशु के समान व्यवहार करते हैं उसकी बलि दें। तो उसको अपनी मतलब अपने उन सभी दुर्गुणों को माँ के चरणों में समर्पित कर दें और एक अच्छे इंसान के रूप में सबके सामने आए। तो ये है इसका तात्पर्य। ये नहीं है कि आप किसी गाय, बैल और बकरी को लेके आए, उसको काट के माँ के चरणों में चढ़ा दें। कभी माँ इन सबसे कभी खुश नहीं होती है। तो मेरा सभी से अनुरोध है कि शक्ति की पूजन करें और बिल्कुल ही सात्विक तरीके से पूजन करें। हम स्त्रियों के लिए ये बहुत ही गर्व की बात है कि हमने भारत जैसे देश में जन्म लिया है, जहाँ पर ये लोग कहते हैं आजकल नारीवाद जो चल रहा है कि स्त्रियों को कोई महत्व नहीं दिया गया है। आज के समाज में ऐसा हो सकता है, पर हमारे प्राचीन समाज में स्त्रियों को सर्वोपरि स्थान दिया गया था, सर्वोपरि स्थान स्त्रियों को दिया गया था, क्योंकि स्त्रियों को ही सबसे पहले पूजन किया जाता था, उनका शक्ति के रूप में पूजन किया जाता था। तो उन्हें कभी भी असम्मान की दृष्टि से नहीं देखा गया, हमेशा सम्मान की दृष्टि से ही हमारे धर्म में स्त्रियों को देखा गया है। तो हमारी भी यह ज़िम्मेदारी बनती है, हमारा भी यह कर्तव्य है कि हम भी मर्यादा में रहकर ही आचरण करें और अपने इस जो सम्मान और महत्व जो हमें प्राप्त हुआ है उसका सम्मान खुद भी करें, खुद भी उस मर्यादा से बाहर ना जाकर ऐसा कोई कार्य ना करें आज़ादी के नाम पर कि जिससे हम हमें अपमानित होना पड़े। हम भी ऐसा ही कार्य करें, अगर कोई गलत करता है तो उसके साथ गलत करें, पर खुद गलत ना बने कभी भी। तो ये इस ये शक्ति का असली तात्पर्य है। हमारे धर्म में हमेशा शक्ति का पूजन किया गया है, तो स्त्रियों को कभी भी अपमान की दृष्टि से नहीं देखा गया है और अपवाद तो फिर सभी में होते हैं। तो हमें भी मर्यादा में रहकर ही अपने उस पद की गरिमा को बनाए रखना चाहिए। और एक बात और कहना चाहूँगी, शक्ति के पूजन से तात्पर्य यही है कि हमें प्रत्येक स्त्री में, प्रत्येक बच्ची में, सभी में माँ का स्वरूप होता है। तो हमें भी आज से ये प्रण लेना चाहिए कि कभी कन्या भ्रूण हत्या का समर्थन नहीं करेंगे। हम कन्या माँ को पैदा होने से ही पहले मार देते हैं, ये शक्ति का पूजन करने का कोई मतलब नहीं। फिर तो फिर तो आप सब दिखावा कर रहे हैं। अगर सच्चे मायने में आप शक्ति को मानते हैं, माँ को मानते हैं, तो कभी भी कन्या भ्रूण हत्या का समर्थन ना करें। आज से ही ये प्रण लें। तो मैं सभी अपने देशवासियों को और सनातन धर्मियों को आज आज से जो चैत्र नवरात्र प्रारंभ हुए उनकी फिर से बधाई देती हूँ और एक बार फिर आपको बासन नए साल की भी बधाई देती हूँ, क्योंकि आज से हिंदू नववर्ष प्रारंभ हुआ है, जिस जो पिंगल नामक संवत्सर प्रारंभ हुआ है 2080। इसका जो राजा है वो बुध है और मंत्री शुक्र है। तो ये साल को माँ भगवती से हम सब मिलकर ये प्रार्थना करें कि ये आने वाला साल हम सभी के जीवन में नया उत्साह और नई उमंग भर दे, क्योंकि आज के दिन से प्रकृति भी नया श्रृंगार करती है, वो भी एक नवीन रूप में आती है। तो शक्ति का पूजन इसीलिए किया जाता है कि हम प्रकृति का पूजन करें, प्रकृति के हर संसाधन का जो ऊपर ईश्वर ने हमें प्रदान किया है उनकी हम रक्षा करें। जैसे जल है, वायु है, पेड़ पौधे हैं, जो भी संसाधन हमको अन्न है, जितनी भी चीज़ें हमें प्रकृति से प्रदान प्राप्त हुई हैं, उनका हम पूरे ही भरसक प्रयास से उनकी रक्षा करें। यही प्रकृति हमें संदेश देती है और ये नवरात्र का यही महत्व है कि हम प्रकृति का पूजन करें, उसके संसाधनों के महत्व को समझें, उसको बर्बाद न करें। मेरा आप सबसे ये अनुरोध है कि कृपया प्रकृति का संरक्षण करें, पेड़ पौधों की रक्षा करें, उनको जितना हो सके पेड़ पौधे लगाएं और अपनी धरती माता को हरा भरा बनाएं। यही असली पूजा है शक्ति की। तो एक बार फिर आप सभी को बासंतिक नवरात्र और हिंदू नववर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय श्री राम, जय श्री राधे।